cm manohar lal ने हरियाणा में शिक्षा पर एक बार फिर से जोर दिया। मनोहर लाल ने कहा कि राज्य में ऐसी व्यवस्था लागू की जा रही है जिससे 3 साल से 15 साल तक आयु का कोई भी बच्चा शिक्षा से वंचित नहीं रहे और सभी को स्कूलों में दाखिला मिले। सीएम ने कहा कि युवाओं के कौशल विकास पर ज्यादा बल दिया जा रहा है ताकि उन्हें रोजगार प्राप्त करने में सक्षम बनाया जा सके। उन्होंने सुझाव दिया कि शिक्षा नीति में विद्यार्थियों को नैतिक शिक्षा प्रदान करने पर बल दिया जाना चाहिए क्योंकि इससे हमारे समाज और राष्ट्र को और ज्यादा सुदृढ़ करने में भी मदद मिलेगी।
एक सारे सिस्टम में हम उसको फॉलो करेंगे कि कौन से बच्चे ऐसे हैं जिनकी अभी तुम सोच रहे थे पाँच साल से ऊपर, लेकिन अगर तीन साल का एक कंपलसरी हो गया तो फिर तीन साल के बाद और पंद्रह साल सोलह साल तक कौन से स्कूल में बच्चा है, और अगर वो बच्चा स्कूल में नहीं है तो फिर उसको ट्रैक करेंगे कि वो बच्चा कहाँ है, फिर उसका एक सिस्टम बनाएंगे। कोई बच्चा तीन साल से लेके पंद्रह साल तक ये स्कूल में ही होना चाहिए, ये स्कूल से बाहर नहीं होना चाहिए। और उसमें फिर सभी स्कूलों को, प्राइवेट स्कूल, सरकारी स्कूल जो भी हैं, मान्यता प्राप्त ना मान्यता प्राप्त जो भी हैं, एडमिशन के मानो छूट भी देनी है तो भाई उसमें जरूर एंटर करो कि आप क्या ये बच्चे पढ़ रहे हैं, और इसकी जिम्मेदारी फिर स्कूल की।